दोस्तों स्वागत है आप सबों का हमारे यूटूब चेनल सरकारी टेक वरत दोस्तों आज दमलोग बात करने वाले हैं बिनोवा भावे विस्विद्याले हजारी बाग के बारे में जी हां दोस्तों आपको बता दे कि बीवियू द्वारा एक ओफिस्यल नोटिस जारी कर दिया गया है एडमिसन को लेकर जी हां दोस्तों आपको बता दे कि कोरोना काल में ही सेमेश्टर फोर और सेमेश्टर टू का एक्जाम हो रहा था यानि दोस्तों सेमेश्टर फोर का आपको बता दे कि semester 5 में admission लेने का आपका date publish हो चुका है यानि आप कब से अपना admission ले सकते हैं semester 5 में तो दोस्तो उसका भी notice जारी कर दिया गया है और इसी वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम कब तक अपना admission ले सकते हैं semester 5 में तो दोस्तो यदि आप semester 4 के student है और वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा आईसे ही वीडियो के सारे अपडेट देखने के लिए तो चलिए दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं notice और आप कब तक admission ले सकते हैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो देख सकते हैं ये है वीडियो का ओफिस्यल नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं सुचना करके लिखा हुआ है और यहाँ पे बहुत बढ़ा दिया हुआ है यहाँ पे देख न लिखा है सभी अंगी भूत महाविद्यालों के फरचारियों को ने देशा अनुसार सुझित किया जाता है कि कोविड-19 को ध्यान में रखते हुए समसत्र सेमेश्टर फोर में उटिन हुए विद्यार्थियों को अगले समसत्र में विवी वेबसाइट www.pvu.ac.in के माधियम से ओनलाइन प्रक्रिया के तहत नामनकन लेने के तिथी 422 तक की जाती है संबंदित महाविद्यालों को नामनकन समाप्थ होने के उपराम सुझियों नामनकन सूलक महाविद्यालों को भेज भी जाएगी तो दोस्तों देख सकते हैं ये है ऑफिस्यल नॉटिफिकेशन दोस्तों यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है चार तारिक तक मतलब आपको एडमिशन ले लेना है देख सकते हैं यहाँ पर आपको कोई सोचते होंगे यह कब का नोटिस दोस्तों देख सकते हैं एक दिन पहले मेरे पास आ जाता है नोटिफिकेशन तो दोस्तों देख सकते हैं यह आज का यानि कल का नोटिस का डेट क वा रहिता है भित है determined झाल झाल